बाइबल अध्ययन श्रृंखला के अंदर आपका हार्दिक स्वागत है। प्रेरित पौलुस द्वारा लिखित दूसरा कुरिन्थियों की पत्री का अध्ययन हम कर रहे हैं। आज हम ग्यारहवें अध्याय के अंदर हैं, जहां पर पौलुस झूठे प्रेरितों के विषय में बात करेगा और अपने आप को उनके सामने खड़ा कर कर अपनी गवाही पेश करेगा। लेकिन पहले प्रार्थना कर लेते हैं। परमपिता परमेश्वर, हम आपका धन्यवाद देते हैं आपके जीवित वचन के लिए। प्रभु, आपके वचन से हमें बहुत सीखना है प्रभु, इसकी गहराई को अपनाना है और पवित्र आत्मा आपकी मदद हमारे लिए हमेशा उपलब्ध है, इसलिए हम आपका धन्यवाद देते हैं। बोलने के लिए, सीखने के लिए, लागू करने के लिए आप हमारी सहायता करें। प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। दूसरा कुरिन्थियों ग्यारहवां अध्याय उसकी पहली आयत से, यदि तुम मेरी थोड़ी सी मूर्खता सह लेते तो क्या ही भला होता। हाँ, मेरी सह भी लो, मेरी सह भी लो। दसवें अध्याय के अंदर पौलुस ने बारहवीं आयत में कहा था, अंतिम भाग में, क्योंकि हमें यह साहस नहीं कि हम अपने आप को उनमें से ऐसे कुछ के साथ गिने या उनसे अपने को मिलाएं जो अपनी प्रशंसा आप करते हैं और अपने आप को आपस में नाप तोल कर एक दूसरे से मिलान करके मूर्ख ठहरते हैं। एक दूसरे से मिलान करते हैं, आपस में कंपेयर करते हैं और क्या ठहरते हैं? मूर्ख ठहरते हैं, मूर्ख ठहरते हैं। ग्यारहवें अध्याय के अंदर बार बार आएगा मूर्ख, मूर्खता। मैं आपको बता दूं, पहली आयत में हमने देख लिया मूर्खता एक बार आ गया। उसके पश्चात आप सोलह आयत में देखेंगे मुझे मूर्ख न समझें। फिर सत्रह आयत में देखें नहीं पर मानो मूर्खता से ही कहता हूँ। उसके पश्चात इक्कीस आयत में फिर कहेगा मूर्खता, और बार बार बारहवें अध्याय में भी मूर्खता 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 आएगा। बात ये हो रही है, दसवें अध्याय के अंदर पौलुस ने हमें कहा है कि जो अपने आप को दूसरों से तुलना करते हैं वे मूर्ख हैं। अब हुआ यूं कि कुरिन्थ के अंदर, कुरिन्थ के विश्वासियों का एक झुंड पौलुस को मानना नहीं चाहता। वो कहते हैं कि ये प्रेरित नहीं है, वो कहते हैं कि इसके पास चमत्कार नहीं है, वो कहते हैं कि इसके पास लेबल नहीं है, इतना दुख उठाने वाला प्रेरित कैसे होगा, ये सच्चा प्रेरित नहीं है। ऐसी ऐसी बातों को कहकर, झूठी बातों को कहकर पौलुस को वे किनारा करना चाहते हैं और जो काम पौलुस ने शुरू किया है उसको हथियाना चाहते हैं। इन बातों को दसवें अध्याय के अंत में हमने देखा, इसलिए मैं ज़्यादा ये नहीं कहूँगा, लेकिन अपन आगे चलते हैं। और अब पौलुस उनके लेवल में आ रहा है, उन्हें मूर्ख कह रहा था और अब अपने आप को उस मूर्खों की सूची में खड़ा करेगा और सोलह आयत से आगे तो मूर्खों के समान बात करेगा। वो अपने आप के लिए कहेगा मैं मूर्खों के समान बात करूंगा, मुझे करना पड़ रहा है, मुझे तुम लोगों ने बात ही कर दिया है, ऐसी बातें वो कहेगा। लेकिन चलिए आगे चलते हैं। यदि तुम मेरी थोड़ी सी मूर्खता सह लेते तो क्या ही भला होता। हाँ, मेरी सह भी लो, सह लो, तुम दूसरे को सहते हो, मेरी भी सह लो।
दूसरी आयत, क्योंकि मैं, अब देखिए क्योंकि दो तीन कारण देगा क्यों तुम्हें मेरी भी सहनी चाहिए, मेरी मूर्खता भी तुम्हें क्यों सहनी चाहिए। दो तीन बातें। पहला, क्योंकि मैं तुम्हारे विषय में ईश्वरीय धुन लगाए रहता हूं, इसलिए कि मैंने एक ही पुरुष से तुम्हारी बात लगाई है कि तुम्हें पवित्र कुंवारी के समान मसीह को सौंप दूं। पौलुस कहता है मैंने तुम्हारी बात चलाई है। एक पिता की जिम्मेदारी होती थी कि अपनी कुंवारी बेटी के लिए वो बात चलाए विवाह की। पौलुस कहता है मैं एक आत्मिक पिता हूँ और इसलिए मैंने तुम्हारी यीशु से बात चलाई है और मुझे अब भय है। आगे देखिए तीसरी आयत में, परंतु मैं डरता हूं कि जैसे सांप ने अपनी चतुराई से हव्वा को बहकाया, सांप ने हव्वा को बहकाया, वैसे ही तुम्हारे मन उस सीधाई और पवित्रता से जो मसीह के साथ होनी चाहिए कहीं भ्रष्ट न किए जाएं। इसलिए मेरी मूर्खता सह लो। पहली बात, मैं मूर्ख तुम्हारे सामने बनना चाहता हूं, लेकिन मेरा उद्देश्य क्या है? मैं चाहता हूं कि तुम तुम्हारी सीधाई को, तुम तुम्हारी पवित्रता को कहीं खो न दो, कहीं खो न दो। विवाह की बात, सगाई की बात यहाँ पर देखिए, पौलुस कहता है मैंने तुम्हारी बात चलाई, बात चलाई, विवाह नहीं हुआ है। विवाह होगा एक दिन जब हम बादलों में मिलेंगे तब होगा, इसका पूर्तिकरण आगे भविष्य में आएगा, लेकिन मैंने तुम्हारी बात चलाई। कितनी अच्छी बात है कि हमें एक ईश्वरीय संबंध में जोड़ा गया है और हम अपने आप को पवित्र रखने के लिए, कैसे लिखा है, सीधाई और पवित्रता से अपने आप को संभाले रखने के लिए हम जिम्मेदार हैं, हम जिम्मेदार हैं और हम बहकाए नहीं जाएंगे जैसे हव्वा बहकाई गई थी। आगे, यदि कोई तुम्हारे पास आकर, अब देखिए शब्दों का प्रयोग, यदि कोई, नाम नहीं लेता, दसवें अध्याय में भी उसने उसके विरोधियों के बारे में कहा था लेकिन नाम नहीं लिया। एक बार और यहां कह रहा है, यदि कोई तुम्हारे पास आकर किसी दूसरे यीशु का प्रचार करे, यदि कोई तुम्हारे पास आकर किसी दूसरे यीशु का, ये कौन है दूसरे यीशु? वह यीशु जिसका प्रचार हमने तुम्हारे सामने किया वो सच्चा यीशु है। उसमें कुछ मिलावट कर कर, उसमें कुछ बातें जोड़कर घटाकर, हैं, चाहे वो प्रॉस्पेरिटी गॉस्पेल हो, चाहे पॉवर्टी गॉस्पेल हो, चाहे, अ, रिजरेक्शन सेंटर्ड गॉस्पेल ही हो, चाहे क्रॉस सेंटर्ड गॉस्पेल, ये सारी बातें ज़रूरी है, लेकिन संतुलन चाहिए इन बातों में। पौलुस कहता है यदि कोई तुम्हारे पास आकर, तुम्हारे पास आकर पौलुस अपने बारे में गवाही देता है पहला कुरिन्थियों के अंदर, और वो कहता है मैं भेजा गया था। पहले अध्याय की सत्रह आयत में, मैं भेजा गया था, मैं आया नहीं था, मैं भेजा गया था। लेकिन इसके विपरीत पौलुस कहता है यदि कोई तुम्हारे पास आकर किसी दूसरे यीशु, तीन शब्द यहां पर आ रहे हैं देखिएगा, दूसरे यीशु का प्रचार करे जिसका प्रचार हमने नहीं किया, या कोई और आत्मा, और आत्मा, दूसरा यीशु, दूसरा आत्मा तुम्हें मिले जो पहले न मिला था। और तीसरा देखिए, या और कोई सुसमाचार सुनाए जिसे तुमने पहले न माना था, तो तुम उसे सह लेते हो, तुम उसे सह लेते हो। दूसरा यीशु, दूसरा आत्मा, दूसरा सुसमाचार जब तुम्हारे पास आता है तुम सह लेते हो, तुम टॉलरेट कर लेते हो। गलातियों को लिखते समय कुछ और कठोर शब्दों का प्रयोग पौलुस करता है। पहले अध्याय के अंदर गलातियों की लिखी पत्री, उसके पहले अध्याय की छठी आयत में देखिए क्या लिखा है। मुझे आश्चर्य होता है कि जिसने तुम्हें मसीह के अनुग्रह में बुलाया उससे तुम इतनी जल्दी फिर कर और ही प्रकार के सुसमाचार की ओर झुकने लगे हो। और ही प्रकार के सुसमाचार। जब तुम्हारे बीच में कुरिन्थवासियों दूसरा यीशु, दूसरा आत्मा, दूसरा सुसमाचार जब आता है जिसे हमने प्रचार नहीं किया, जिससे हमने नहीं सिखाया, तुम उनकी सह लेते हो, तुम उसकी सह लेते हो। आगे, मैं तो समझता हूं कि मैं किसी बात में बड़े से बड़े प्रेरितों से कम नहीं हूं। यहां हमको हिंट मिलता है, यहां हमको समझ में आता है कि पौलुस कुरिन्थ के अंदर जो अपने आप को बड़े प्रेरित कहते थे उनसे, उनसे वार्तालाप करना चाहता है, उनके सामने अपने आप को खड़ा करना चाहता है और वो साबित करना चाहता है कि वे गलत सिखा रहे हैं, वे सही नहीं हैं, उनके उद्देश्य सही नहीं है, उनके तरीके सही नहीं है। और इसको साबित करने के लिए पौलुस को उनके स्तर पर उतरना पड़ेगा और इसलिए मूर्खता की बातों को उसे करना पड़ेगा, क्योंकि वे ऐसी ही भाषा का प्रयोग कर रहे थे। एक बार और पांचवी आयत, मैं तो समझता हूं कि मैं किसी बात में बड़े से बड़े प्रेरितों से कम नहीं हूं। मतलब अपने आप को वो नाम दे रहे थे, हम बड़े प्रेरित हैं, पौलुस बड़ा प्रेरित नहीं है। छह, यदि मैं वक्तव्य में अनाड़ी हूं तो भी ज्ञान में नहीं। दसवें अध्याय के अंदर पौलुस के लिए आरोप आया था कि वो पत्रियों में तो बड़ा गंभीर दिखता है, परंतु जब वह सामने आता है दस के दस में, परंतु जब वह सामने होता है तो वह देह का निर्बल और वक्तव्य में हल्का जान पड़ता है, बोल नहीं पाता, उसकी शैली इतनी अच्छी नहीं है, कन्विंसिंग नहीं है, लिखता बढ़िया है लेकिन सुनने में मजा नहीं आता। पौलुस कहता है यदि मैं वक्तव्य में, भाषण शैली में, भाषण के तरीकों में यदि मैं अनाड़ी हूं तो भी ज्ञान में नहीं। मेरे पास ज्ञान है, तुम्हारी नज़रों में मैं हल्का जान पड़ता हूं मेरी शैली को लेकर, लेकिन मैं ज्ञान में हल्का नहीं हूं। आगे, हमने इसको हर बात में सब प्रकार से तुम्हारे लिए प्रकट किया है। कुरिन्थवासियों, हमने साबित कर दिया है कि भाषण शैली नहीं, लेकिन उससे भी बढ़कर हमारा जीवन तुम्हारे लिए गवाही ठहरा है। सात, क्या इसमें मैंने कुछ पाप किया? क्या इसमें मैंने कुछ पाप किया कि मैंने तुम्हें परमेश्वर का सुसमाचार सेंत मेंत सुनाया? एक बहुत बड़ा आरोप था पौलुस के ऊपर कि वो हमसे धन नहीं लेता है। धन लो तो समस्या, नहीं लो तो समस्या, कुछ कुछ ऐसा ही वहां था। कुरिन्थवासी चाहते थे कि पौलुस उनसे धन ले ताकि वे जो कहें वो ही पौलुस करे, लेकिन पौलुस जानता था और पौलुस चाहता था कि हाथ से मेहनत करूंगा, प्रभु की महिमा करूंगा, मेरी आवश्यकताओं की पूर्ति करूंगा और मेरे साथियों की पूर्ति भी मैं करूंगा। इसको लेकर थोड़ी अनबन थी। पौलुस कहता है, क्या इसमें मैंने कुछ पाप किया कि मैंने तुम्हें परमेश्वर का सुसमाचार सेंत मेंत मुफ्त में सुनाया और अपने आप को नीचा किया कि तुम ऊंचे हो जाओ? कारीगर का काम करने वाले उस समय पर नीचा देखा जाते थे। और छोटा काम पौलुस करता था, तंबू बनाने का हो या चमड़े के चीज़ों को बनाने का हो, उस समय पर समाज में ऐसे काम करने वालों को नीचा देखा जाता था। पौलुस कहता है मैंने अपने आप को नीचा किया ताकि तुमको मैं उठा सकूं। आठ, मैंने अन्य कलीसियाओं को लूटा, अर्थात मैंने उनसे मजदूरी ली ताकि तुम्हारी सेवा करूं। आपको मालूम है ना, मकिदुनिया की मंडली ने एक बार नहीं कई बार उस, उसके पास धन पहुंचाया था। और पौलुस कहता है मैंने उनसे मजदूरी ली ताकि तुम्हारी सेवा करूं। नौ, और जब मैं तुम्हारे साथ था और मुझे घटी हुई तो मैंने किसी पर भार नहीं डाला, क्योंकि भाइयों ने मकिदुनिया से आकर मेरी घटी को पूरा किया। ये भी एक गड़बड़ी का कारण था। कुरिन्थवासी कहते थे हमसे तो नहीं लेता, लेकिन मकिदुनिया वाले जब आते हैं उनसे ले लेता। ये क्या बात है भाई, यहाँ रहते समय नहीं लेता, लेकिन जब सेवा के लिए जाना चाहता है तब बोलता है मुझे पहुँचा देना या मेरी मदद करना कि मैं नई जगहों पर जाकर सेवा करूँ। इन बातों को लेकर अनबन थी और पौलुस सीधा वार कर रहा है उनके विचारों पर, उनकी बातों पर। एक बार और नवी आयत, और जब मैं तुम्हारे साथ था और मुझे घटी हुई तो मैंने किसी पर भार नहीं डाला, क्योंकि भाइयों ने मकिदुनिया से आकर मेरी घटी को पूरा किया। और मैंने हर बात में अपने आप को तुम पर भार बनने से रोका और रोके रहूंगा। आज तक मैंने अपने आप को रोक कर रखा है, मैं तुम्हारे लिए भार नहीं बनाऊं।
मैं तुम्हारे लिए एक बोझ नहीं बनाऊँ। अरे पादरी साहब आ गए, अरे सेवा करने वाले आ गए, अरे अभी क्यों आए, अरे आज भी ऐसी बातें होती हैं। लेकिन मुझे और आपको सीखना है कि प्रभु की हमें सुनना है, प्रभु की हमें मानना है। दसवीं आयत, यदि मसीह की सच्चाई मुझमें है तो अखाया देश में कोई मुझे इस घमंड से न रोकेगा। पौलुस कह रहा है ये मेरा घमंड है, ये और ये घमंड की जब बात आएगी तो ये मूर्खता से जुड़ेगी, आगे आएगा अपन देखेंगे। पौलुस कहता है ये मेरा घमंड है और अखाया प्रांत में मैं ऐसी ही सेवा करूँगा, मैं ऐसी ही सेवा करूँगा, मैं मुफ्त में सेवा करूँगा, मेरे हाथ से मेहनत करूँगा। हाँ, अगर, अगर कोई लाकर मुझे दे मैं उसे ले लूँगा, लेकिन मैं हाथ नहीं बढ़ाऊँगा, लोगों से लेने के लिए नहीं बढ़ाऊँगा। उस समय पर वचन के सिखाने वाले या भाषण शैली में अपने आप को आगे बढ़ाने वाले तीन चार तरीकों से अपनी जीविका चलाते थे। एक, वे बोलने के पश्चात भेंट लेते थे। दो, बड़े घर के बच्चों को वो प्राइवेट ट्यूशन के समान उसी घर में रहकर उनकी शिक्षा करते थे। तीन, वे लोग घर घर जाकर भीख मांगा करते थे, मतलब थोड़ी सेवा करिए बोलते हैं हमको दीजिए, उनको दिया जाता था। चौथा, खुद काम करते थे और दूसरों को संदेश सुनाते थे। पौलुस इस कैटेगरी में अपने आप को रखता है और वो कहता है मेरे इस घमंड को कोई नहीं चुराएगा। ग्यारह, क्यों? क्या इसलिए कि मैं तुमसे प्रेम नहीं रखता? मैंने ऐसा क्यों किया? कुरिन्थवासियों मुझे जवाब दो। मेरी मूर्खता है कि मैं तुमसे इस रीति से बात कर रहा हूँ, लेकिन मुझे जवाब दो, मैंने ऐसा क्यों किया? परमेश्वर ये जानता है कि मैं प्रेम रखता हूँ। मेरे दिल में कोई कड़वाहट नहीं है, मेरे दिल में कोई दूरी नहीं है। मैं तुमसे प्रेम करता हूँ, मैं तुम्हारे लिए बोझ बनना नहीं चाहता था, मैं तुम्हें सुसमाचार सेंत में फ्री में देना चाहता था, इसलिए मैंने मेहनत करी है और मैं अपने पैरों पर खड़ा हो पाया हूँ। लेकिन जब ये मैंने किया तो क्या मैंने पाप किया? बात ये हो रही थी कि कुरिन्थ के अंदर जो अपने आप को प्रेरित बोल रहे थे ना, वे लोग लोगों से धन लेते थे और वे कहते थे हमारी सेवा काबिले तारीफ है, इसलिए हम ये धन ले रहे। पौलुस का संदेश इतना स्टैंडर्ड का नहीं ना, इसलिए वो, वो पैसे भी नहीं ले रहा है। उसको मालूम है कि इतना लेवल का नहीं है, इसलिए वो नहीं ले रहा है। ऐसी झूठी बातों को फैलाकर पौलुस को कुरिन्थ की मंडली से ये झूठे प्रेरित, जो अपने आप को बड़े प्रेरित कहते थे, इंग्लिश में एक शब्द आया है सुपर अपोस्टल्स, सुपर अपोस्टल्स अपने आप को कहते थे। पौलुस कहता है मैं, मैं जो टेढ़ है ना उसको सीधा करना चाहता हूँ। बारहवीं आयत, परंतु जो मैं करता हूँ वही करता रहूँगा, परंतु जो मैं करता हूँ वही करता रहूँगा कि जो लोग दांव ढूंढते हैं उन्हें मैं दांव पाने ना दूँ। लोग मौका ढूंढ रहे हैं ना, मेरे जीवन में गलती ढूंढ रहे हैं ना, मैं जो कर रहा हूं वैसे ही करता रहूंगा और उनको कोई अवसर नहीं दूंगा, न शैतान को दूंगा न लोगों को दूंगा। आगे, ताकि जिस बात में वे घमंड करते हैं उसमें वे हमारे ही समान ठहरे। एक छिपी हुई बात इसके अंदर है, मूल भाषा का अध्ययन करेंगे तभी ये खुलेगा पत्ते के समान। ताकि जिस बात में वे घमंड करते हैं उसमें वे हमारे ही समान ठहरे। मतलब ये सुपर अपोस्टल्स ही अपने आप को बड़ा कहने वाले प्रेरित घमंड करते थे कि हम फीस लेते हैं, हमारे पास लोग हैं, हमारे पास भाषण शैली है और लोग हमें देने को तैयार हैं और हम लेने को तैयार हैं, इसलिए हम बड़े हैं। लेकिन पौलुस कहता है हम ऐसे नहीं हैं, हम तो मेहनत करते हैं, हम सड़क पर बैठते हैं, काम करते हैं, पसीना बहाते हैं और सुसमाचार सुनाते हैं। इस मसले में, इस मामले में पौलुस कहता है मैं ऐसा ही रहूंगा, बदलूंगा नहीं और शत्रु को मैं मौका नहीं दूंगा, उसमें वे हमारे ही समान ठहरे। अगर हिम्मत है उन्हें, पौलुस चुनौती दे रहा है, अगर हिम्मत है उनमें तो वे हमारे समान आकर काम करें हाथों से और काम कर कर मेहनत कर कर सुसमाचार सुनाए। पौलुस को मालूम है वो होने वाला नहीं है, इसलिए वो एक चुनौती डाल देता है। तेरह, क्योंकि ऐसे लोग, अब नाम नहीं देगा लेकिन उनका नामकरण करेगा, उनका नामकरण करेगा। चलिए देखते हैं अपन। ऐसे लोग झूठे प्रेरित, छल के काम करने वाले और मसीह के प्रेरितों का रूप धरने वाले हैं। पहले उसने बोला था पांचवी आयत में बड़े से बड़े प्रेरित बोला था उसने, उसके बाद अब उनको एक और नाम दे रहा है। ऐसे लोग जो अपने आप को बड़ा दिखाना चाहते हैं, जो घमंड करते हैं और धन लेकर सेवा करते हैं और कहते हैं अन्य लोग हमारे लेवल के नहीं हैं, अपने आप में तुलना करते हैं। ऐसे लोग कौन हैं? झूठे प्रेरित, छल से काम करने वाले और मसीह के प्रेरितों का रूप धरने वाले हैं। रूप धरने वाले हैं, मसीह के प्रेरित नहीं है, रूप धरने वाले हैं, डिसीव करने वाले हैं। जैसे हव्वा को शैतान ने धोखा दिया, वैसे ये लोग विश्वासियों को धोखा देते हैं। आज भी कलीसिया के अंदर ऐसे लोग पाए जाते हैं, कुरिन्थ के अंदर ही नहीं, आज भी लोग पाए जाते हैं जो छल के द्वारा, जो गलत शिक्षा के द्वारा, जो चिकनी चुपड़ी बातों के द्वारा तैयार हुई फसल को बिगाड़ देते हैं। कुछ भी बोल दिया और लोग मान लेते हैं और बहक जाते हैं। और फिर जब सेवक आता है या सेविका आती है तो वो बोलते हैं हमने तो उनकी बात सुन ली, वो बात हमें ज़्यादा अच्छी लग रही थी। मैं हमेशा ऐसा कहता हूँ, जंगली घास हमेशा जल्दी बढ़ती है, असली घास को टाइम लगता है। आप नहीं तो दोनों को साथ बोकर देखिए आप, गलत शिक्षा जल्दी फैलती है। खैर आगे चौदहवीं आयत, यह कुछ अचंभे की बात नहीं, क्योंकि शैतान आप भी ज्योतिर्मय स्वर्गदूत का रूप धारण करता है।
शैतान भी वेश बदल कर आता है और ज्योतिर्मय स्वर्गदूत का रूप धारण कर कर लोगों को फुसलाना चाहता है, बहकाता है। क्या ऐसा कहा था? क्या सचमुच कहा था? इतनी पवित्रता चाहिए क्या? इतनी मीटिंग में जाना जरूरी है क्या? इतना बाइबल पढ़ना जरूरी है क्या? इतना देना जरूरी है क्या? ये सारी बातें शैतान डालता है और हम बहक जाते हैं। ये कुछ अचंभे की बात नहीं, क्योंकि शैतान आप भी ज्योतिर्मय स्वर्गदूत का रूप धारण करता है। शैतान के बारे में अलग-अलग शब्दों का प्रयोग इस पत्री के अंदर किया है। दो ग्यारह में पौलुस हमें बताता है, दो ग्यारह के अंदर, शैतान का हम पर दांव न चले क्योंकि हम उसकी युक्तियों से अनजान नहीं। चार के चार में उसने कहा क्योंकि इस संसार के ईश्वर ने लोगों की आँखों को अंधा कर रखा है। उसके बाद ग्यारह तीन में उसने हव्वा और सर्प, सर्प का उल्लेख किया है। और अब यहाँ पर वो फिर से कहता है अचंभे की बात नहीं क्योंकि शैतान आप भी ज्योतिर्मय स्वर्गदूत का रूप धारण करता है। अब पंद्रह देखिए, इसलिए यदि उसके सेवक भी धर्म के सेवकों का सा रूप धरे, एक और नाम, एक और नाम, एक तो झूठे प्रेरित, छल से काम करने वाले, मसीह के प्रेरित का रूप धरने वाले, धर्म के सेवकों का सा रूप धरे तो कोई बड़ी बात नहीं, परंतु उनका अंत उनके कामों के अनुसार होगा। हम्म, आज हम पकड़ नहीं पाएँगे, आज हम रोक नहीं पाएँगे, लेकिन रुक जाओ, रुक जाओ, एक दिन आएगा उनके कामों के कारण वे पकड़े जाएँगे, उनके कामों के कारण वे पकड़े जाएँगे। पौलुस क्या कह रहा है? पौलुस कह रहा है मैं ये सारी बातें तुम्हें बताना नहीं चाहता था, लेकिन तुम्हारे बीच से जो बातें मेरे पास आ रही है उसका जवाब यदि मैं ना दूँ तो तुम गलत समझ लोगे। इसलिए मुझे ज़रूरी है कि मैं मूर्खता के शब्दों का प्रयोग कर कर मूर्खता की शैली में ही उस भाषा में जिसे तुम समझते हो, चाहते हो, पसंद करते हो, उसी भाषा में मैं तुम्हें जवाब देना चाहता हूँ। सोलह आयत से आगे फूल स्पीच कहते हैं, एक मूर्ख का भाषण पौलुस देगा, अपने आप को मूर्ख कहेगा और कहेगा मुझे मूर्ख कह दो, और ये जो बात मैं कह रहा हूँ मसीह की ओर से नहीं कह रहा, मैं खुद कह रहा हूँ, मुझे कहने दो एक बार, मुझे पसंद नहीं है लेकिन मुझे कहना पड़ेगा। और ऐसा कहकर वह अपने जीवन के अंदर कब कब किन किन हालातों में उसने दुख उठाए उसकी सूची हमें देगा। और ये पहली बार नहीं, इसी पत्री के अंदर ये तीसरी बार होने जा रहा है। चौथे अध्याय में उसने कहा, छठे अध्याय में उसने कहा, और ग्यारहवें अध्याय में अब एक बार और वो हमें ये सूची देगा, उसके दुखों की सूची।
उसे मज़ा नहीं आ रहा कि वो पब्लिक को बताए कि मैंने ये दुख उठाया, ये दुख उठाया, लेकिन उसे कहना पड़ रहा है क्योंकि लोग उसके बारे में झूठ कह रहे हैं, लोग उसके बारे में अफवाहें फैला रहे हैं, लोग उसके बारे में ऐसा कह रहे हैं जो उसने कभी किया ही नहीं। तो बचाव में ही नहीं, लेकिन सच्चाई को प्रकट करने के लिए पौलुस। अगले सत्र में अपन इस भाग को देखेंगे, लेकिन मेरी ये प्रार्थना है आप सच्चाई को और झूठ को और इन दोनों के फ़र्क को आप समझ सको। डिसर्निंग स्पिरिट बोलते हैं, परख का आत्मा। जो व्यक्ति सिखा रहा है क्या वो सही है, क्या वो गलत है, क्या वो बाइबल के आधार पर है या अपनी मनमानी से वो कर रहा है, ये सारी बातों को समझना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। मेरी ये प्रार्थना है कि आपको प्रभु परख का आत्मा देगा कि क्या सही क्या गलत, क्या ज्योति से है क्या अंधकार से है, आप समझ सकें और दूसरों को भी चिता सकें। प्रभु आपको बहुत आशीष दे।